हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, मॉस्किटो यानी मच्छर एक ऐसा इंसेक्ट है जिसके काटने से हर साल करोड़ों लोग बीमार पड़ते हैं, जिनमें से दस से पंद्रह लाख लोग हर साल मर जाते हैं। और दोस्तों, मॉस्किटो से बचने के लिए घर के अंदर हम जो रिफिल यूज करते हैं, ऑल आउट, गुड नाइट और दूसरे ब्रांड की, या कोयल यूज करते हैं जिसके धुएं से मच्छरों को भगाते हैं, उससे ना तो मच्छर भागते हैं और ना ही उससे मच्छर मरते हैं, बल्कि उस धुएं से हमें इतना ज़्यादा नुकसान होता है, वो सांस के थ्रू हमारी बॉडी के अंदर जाता है और हमारी हेल्थ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे pesticide के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल आपको केवल नब्बे डेज में एक बार करना है और नब्बे दिनों तक आपको मच्छरों से छुटकारा मिल जाएगा। जो भी मच्छर आपके घर के अंदर आएगा या मक्खी आएगी, जैसे ही आपके घर की दीवारों पर बैठेगी जिस पर हम इसका स्प्रे करेंगे, वो बैठने के चार से पांच मिनट के अंदर ही मर जाएगी। इस pesticide को आप कैसे यूज करेंगे और इसको यूज करने के टाइम पर कौन कौन सी सावधानी आपको बरतनी है, वो सब मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल icon बटन जरूर दबा दें, जिससे कि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहें। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं। दुनिया के अंदर जितनी pesticide आते हैं उनका काम किसी भी पेस्ट या इंसेक्ट को केवल मारना होता है। वो किसी भी पेस्ट या इंसेक्ट को आपके घर के अंदर आने से उनको नहीं रोक सकते। pesticide का काम केवल इतना होता है, या तो हम pesticide का स्प्रे किसी इंसेक्ट के ऊपर कर दें तो उसको मार सकता है pesticide, या आपने जहां पर अपने घर के अंदर pesticide का यूज किया है वहां पर अगर कोई इंसेक्ट आके बैठ जाता है तो वो मर सकता है। बस pesticide इन्हीं दो तरीके से काम करता है और कोई थर्ड तरीका नहीं है कि आपके घर के अंदर आने से वो इसको किसी भी पेस्ट को रोक दे। ठीक है दोस्तों, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको उस pesticide का नाम बता देता हूं। उस pesticide का नाम है लैम्डा साइहेलोथ्रिन, जिसको syngenta कंपनी icon के नाम से बनाती है और टाटा कंपनी जिसको सेंट्री के नाम से बनाती है। दोनों के अंदर सेमी pesticide है lambda cyhalothrin ten percent W P. W P से मतलब होता है वेटेबल पाउडर, यानी कि ये व्हाइट कलर के पाउडर के रूप में होता है और इसको आप जैसे ही पानी के अंदर मिक्स करते हैं तो ये पानी के अंदर घुल जाता है, लेकिन थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, दो तीन मिनट अच्छे से इसको मिक्स करना पड़ेगा पानी के अंदर। और ये दो पाउच में उपलब्ध है। एक तो आता है ये बासठ ग्राम के अंदर छोटा पाउच और बड़ा पाउच जो आता है एक सौ पच्चीस ग्राम के अंदर आता है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये pesticide दिखा देता हूं। देखिए, ये इस तरह का आता है एक पूरा, ये मैंने एक सौ पच्चीस ग्राम वाला पाउच मंगाया हुआ है। इसके अंदर दस परसेंट लैम्डा साइहेलोथ्रिन होता है और बाकी नब्बे परसेंट चौक मिट्टी और अदर सब्सटेंस होते हैं, जिसकी वजह से ये लंबे समय तक एक्टिव बना रहता है pesticide. और इसका स्प्रे जहां पर भी आप करेंगे लंबे समय तक इसका इफेक्ट आपको घर के अंदर नजर आएगा।
अब मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूं। ये देखिए, ये जो एक सौ पच्चीस ग्राम वाली पैकिंग है, इसके अंदर ये इस तरह के दो पाउच निकलते हैं, जिसको आप पानी के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे तीन चार मिनट तक, और अच्छे से मिक्स करके तभी इसको आप यूज करेंगे अपने घर के अंदर या जहां भी आपको इसको इस्तेमाल करना है। ठीक है दोस्तों, इसको पानी के अंदर अच्छे से मिक्स करना बहुत जरूरी है। एक इससे छोटी पैकिंग आती है, तकरीबन वो बासठ ग्राम की होती है, लेकिन वो बहुत छोटी हो जाती है। अगर आपको घर के अंदर यूज करना है तो मिनिमम ये वाला पैकेट तो होना चाहिए, और अगर घर बड़ा है तो हो सकता है आपको दो की भी जरूरत पड़ जाए। तो दोस्तों ये वो pesticide है। अब इस pesticide को आप यूज कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। लेकिन जब भी इसको घर में आप यूज करें तो दोस्तों सबसे पहले तो घर के अंदर जितने भी आपके सदस्य हैं या फैमिली मेंबर हैं उनको आप एक अच्छी मूवी का टिकट ला के दे दें, जिससे कि वो मूवी देखने के लिए चले जाएं, क्योंकि आपको दो तीन घंटे का टाइम देना पड़ेगा। जब भी आप इसको स्प्रे करें उसके दो घंटे के बाद ही आप अपने घर को इस्तेमाल करें, उससे पहले बिल्कुल यूज ना करें। इसको ड्राई होने दें pesticide को। चलिए इसको मैं अपने घर में यूज करके दिखाता हूं आप इसको कैसे यूज करेंगे। दोस्तों इस pesticide को यूज़ करने के लिए आपको बड़े पंप की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ एक लीटर या दो लीटर के पंप से काम नहीं चलेगा, वरना तो काफ़ी लंबे समय तक आप इसी में लगे रहोगे, पूरा घर ठीक से हो नहीं पाएगा। फटाफट काम को निपटाने के लिए ये दो पंप सबसे बेस्ट हैं। ये तो है ड्यूराटेक के नाम से, अगर आपको दस बारह रूम एक साथ निपटाने हैं, यानी एक साथ फिनिश करने, एक साथ काम खत्म करना है, उस केस में आप ड्यूराटेक वाला पंप यूज़ कर सकते हो। ये Battery operated pump है और ये मार्केट में आपको चार साढ़े चार हज़ार का मिल जाएगा एस पी का। इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पे जाके इसके करंट रेट चेक कर सकते हैं। और ये हैंड प्रेशर पंप है, अगर दो तीन रूम का घर आपको करना है, फटाफट काम निपटाना है, then उस केस में आप ये वाला पंप ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त पंप है, अगर इसको एक बार आप ले लेंगे तो तकरीबन आपका आराम से बीस पच्चीस साल चल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम अपना pesticide रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले pesticide को पंप के अंदर डालकर और उसके अंदर दो तीन लीटर पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि ये पाउडर फॉर्म में होता है, इसलिए अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि पानी के अंदर ये पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए, यानी हमारा pesticide अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद फिर इसके अंदर हम और पानी ऐड करेंगे। हमने दोनों पंप के अंदर pesticide रेडी कर लिया है, लेकिन pesticide को यूज करने से पहले हमें कुछ सावधानियों का स्पेशली ध्यान रखना है। एक तो जब भी आप घर के अंदर इसका स्प्रे करें, सबसे पहले टेबल, चेयर, कुर्सी, सोफे और बेड, उनको अच्छे से कवर कर दें किसी भी पोलोथीन से, या कोई घर के अंदर अनयूज्ड कपड़ा हो तो उसके थ्रू उसको आप कवर कर दें, जिससे कि pesticide से वो चीज खराब ना हो। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और साथ में अगर घर के अंदर छोटे बच्चे हों तीन चार साल के, तो उनकी एक आदत होती है कि वो दीवारों पर हाथ लगाते हैं, तो उस केस में आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि जहां तक बच्चों की हाइट है दो तीन फीट, तो थोड़ा सा और ऊपर, यानी चार पांच फीट का नीचे का पोर्शन छोड़ के ऊपर के हिस्से में आप स्प्रे करेंगे, नीचे का हिस्सा छोड़ देंगे, जिससे कि बच्चों की हेल्थ को नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि वो तो मानेंगे नहीं, हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो उस केस में क्या होगा कि थोड़ा बहुत हो सकता है कि मच्छर नीचे बैठेगा तो वो ना मरे, लेकिन जो भी मच्छर ऊपर बैठेंगे वो मरेंगे मरेंगे। लेकिन अगर घर के अंदर बच्चे नहीं है, then उस केस में आप पूरी की पूरी दीवारें लेंगे, सारे सोफे के पीछे का हिस्सा लेंगे, बेडों के नीचे का हिस्सा लेंगे और इस तरह से सब जगह यूनिफॉर्म में अच्छे से स्प्रे करेंगे, ठीक है। और स्प्रे करने से पहले सबसे पहले एक अच्छा Mask, जो कि आप देख रहे हैं जैसे मेरे पास है ये वाल वाला, या तो आप एन नाइंटी फाइव Mask ले लें या इस तरह का Mask ले लें। Mask जरूर लगाएं और पूरे आस्तीन की आप जो है शर्ट पहने, ग्लव्स का जरूर यूज करें। लेकिन चूंकि मैं आपको यहां बता रहा हूं ज्यादा यूज नहीं करने वाला मैं इस pesticide को, तो मैं भी फिलहाल ग्लव्स नहीं पहन रहा हूं, लेकिन ग्लव्स जरूर पहने, Mask जरूर लगाएं और अगर पीपी किट हो तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है। चलिए दोस्तों, पहले मैं Mask लगा लेता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको इसको यूज करके दिखाता हूं कि आपको इसको यूज कैसे करना है pesticide को, ठीक है। ठीक है, रेडी है। चलिए मैं आपको यूज करके दिखाता हूं। देखिए, यूज करते टाइम सबसे पहले आपको जो ध्यान देना है वो दीवार से तकरीबन एक डेढ़ फीट की दूरी पर आपको अपना नोजल रखना है और फिर यूनिफॉर्म तरीके से आपको स्प्रे करना है। सबसे ऊपर है, ऊपर से लेंगे, ये देखिए, आप देख रहे हैं, आप इस तरह से आपको यूज करना है, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हम घर की चारों तरफ की दीवारों पर स्प्रे करेंगे यूनिफॉर्म में। कोई भी दीवार हमें छोड़नी नहीं है, ना ही कोई स्पेस छोड़ना है दीवार के बीच में। अब जैसे ही घर के बाहर से कोई मच्छर, मक्खी या कोई भी इंसेक्ट बाहर से आकर इन दीवारों पर बैठेगा, बैठने के तीन चार मिनट के अंदर ही मर जाएगा। इस तरीके से हम चारों तरफ की दीवारें कवर कर लेंगे। चारों तरफ दीवार करने के बाद फिर हम सोफों के नीचे का एरिया, बेड के पीछे का एरिया भी इसी तरह से करेंगे। चलिए वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूं। अब मैं आपको ये वाला पंप भी यूज करके दिखाता हूं। देखिए, यहां पर हमारा सोफा बिछा हुआ है, तो नीचे का जो एरिया है ये सारा एरिया हम कवर करेंगे। देखिए आप इसको ऐसे तकरीबन डेढ़ फीट ऊपर रख के आप इस तरह से स्प्रे कर देंगे यहाँ पे। ये हमने सोफे का नीचे का एरिया कर दिया। ऐसे ही हम सोफे की पीछे की दीवार कवर करेंगे जहां पर सोफा लगा रहता है, क्योंकि उसके पीछे दीवार पे गैप होता है जिसके पीछे आके मच्छर बैठ जाते हैं अंधेरे के अंदर। तो जैसे मच्छर बैठेगा वो भी यहाँ पर आकर मरेगा। ऐसे ही हम खिड़की दरवाजे के पीछे के एरिया पे स्प्रे करेंगे और जो उनके ऊपर पर्दे लटके होते हैं उसके ऊपर भी अच्छी तरीके से स्प्रे करेंगे यूनिफॉर्म में। खिड़की और पर्दों के ऊपर भी बहुत मच्छर आकर बैठते हैं, तो जैसे ही वो यहाँ बैठेंगे वो भी यहाँ तुरंत मर जाएंगे। ऐसे ही हम किचन और बाथरूम की दीवारों पर स्प्रे करेंगे। चलिए वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। फ्रिज के पीछे की दीवार और नीचे के फ्लोर पर काफ़ी सीलन और ठंडक बनी रहती है जहाँ पर मच्छर आके बैठते हैं, इसलिए इन जगहों पर भी हम अच्छी तरीके से स्प्रे करेंगे।
ये जो आप गैप देख रहे हैं, ये हमारा जो किचन है ये थोड़ा ऊपर है। अब ये जो एरिया जितना भी आप देख रहे हो, इस एरिया में आराम से मच्छर आके बैठ जाते हैं। तो हमें इसके नीचे का जो ये फ्लोरिंग एरिया ये भी कवर करना है और इसके ऊपर का एरिया भी कवर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिल्कुल अंदर डाल दो इस तरह से, इस तरह डाल के करो और फिर इस तरह से पंप को उठा के ये वाला पोर्शन कर दो, ठीक है ना, इस तरह से। ऐसे ही अब हम सिंक के नीचे का एरिया करेंगे, क्योंकि वहाँ भी गंदगी रहती है, कूड़ा भी वहीं रखा रहता है और साथ में ड्रेन एरिया भी वहीं होता है और सीलन बनी रहती है, इसलिए यहाँ पर भी चारों तरफ की दीवारें हम कवर करेंगे अच्छी तरीके से। और साथ ही दोस्तों, जब किचन की दीवारें आप करें तो खाने पीने का जो सामान किचन में रखा हो उसको अच्छे से कवर ज़रूर कर दें, जिससे कि कोई भी चीज़ ख़राब ना हो पेस्टिसाइड की वजह से। ऐसे ही सिंक के ऊपर के एरिया में भी स्प्रे करें, क्योंकि ऐसी जगहों पर मच्छर आके बैठ जाते हैं चुपके से, तो जो बैठेगा यहीं कहीं मर जाएगा। तो अच्छी तरीके से स्प्रे करें सब जगहों पर, कोई जगह छोड़नी नहीं है। ऐसे ही हम बाथरूम की चारों तरफ की दीवारें ले लेंगे, ऐसे ही इधर की दीवार ले लेंगे हम, ये कोने ले लेंगे खासकर। तो दोस्तों इसी तरीके से हम बाथरूम की चारों तरफ की दीवारें कवर कर लेंगे यूनिफॉर्म में। बस इस चीज का ध्यान रखना है कि पेस्टिसाइड सभी दीवारों पे प्रॉपर तरीके से लगना चाहिए, कोई भी जगह बचनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब बाहर चलते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है इस पेस्टिसाइड को यूज करने का और मॉस्किटो ट्रीटमेंट करने का। अब दोस्तों अगर ये ट्रीटमेंट आप अपने घर में खुद करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पेस्टिसाइड के लिंक दे दिए हैं और पंप के लिंक दे दिए हैं, वहां पर जाकर इनके करंट रेट चेक कर सकते हैं और इनको आप परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों अगर ये ट्रीटमेंट आप हमारे थ्रू कराना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और हमारी टीम को बुला सकते हैं और हम आपको बेस्ट सर्विस प्रोवाइड करेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है, यूजफुल लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे कि उनको इस ट्रीटमेंट के बारे में और इस पेस्टिसाइड के बारे में पता चल सके और वो अपने घर के अंदर यूज कर सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।